नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं कि आज 21 मई 2020 की जो है ताज़ा खबरें जो है आपके लिए हिमाचल प्रदेश की जो है लेके आए हैं इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम आज आपको जो है महत्वपूर्ण खबरों के बारे में बताएंगे जो Breaking News है आज की, और हिमाचल की क्या स्थिति है इसके बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। तो वीडियो पर एंड तक बने रहें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें ताकि आपको आगे आने वाली जो Breaking News होगी उनकी नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल सके, और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें क्योंकि इस चैनल पर जो है हम एजुकेशन, गवर्नमेंट जॉब और Breaking News की नोटिफिकेशन जो है लेके आते रहते हैं। हिमाचल प्रदेश की आपको हर जो है लेटेस्ट अपडेट जो है इस चैनल पर देखने को मिलेगी। तो जल्द से जल्द चैनल को SUBSCRIBE करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को LIKE भी जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की सबसे पहली बड़ी न्यूज़, कांगड़ा इतने घंटे मिलेगी कर्फ्यू में ढील, प्रशिक्षण के बाद खुलेंगे सैलून। तो पूरी जानकारी के साथ बताएंगे हम। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में कर्फ्यू ढील के समय में कोई बदलाव नहीं किया गया है। उपायुक्त कांगड़ा राकेश प्रजापति ने बुधवार को प्रेस वार्ता में कहा कि कर्फ्यू में ढील पहले की तरह ही सुबह सात से दोपहर दो बजे तक रहेगी। इसी दौरान दुकानें खोलने जा सकेंगी और इसके साथ ही लोग जो है सुबह साढ़े पाँच बजे से लेकर जो है सात बजे तक सुबह की सैर करने की अनुमति प्रदान की है। आगे उन्होंने बताया है नागरिकों को जो है मास्क पहनकर घर से बाहर निकलना अनिवार्य होगा। उन्होंने कहा कि नोटरी पब्लिक, स्टाम्प विक्रेता और दस्तावेज लेखक अब जो है सोमवार और गुरुवार को सुबह दस बजे से दो बजे तक जो है कार्य कर सकेंगे। इस दौरान सामाजिक दूरी की अनुपालना सुनिश्चित करना जरूरी होगा, जबकि तहसीलों में भूमि पंजीकरण संबंधी कार्य प्रतिदिन सुबह दस बजे से दोपहर दो बजे तक किया जाएगा। सैलून और ब्यूटी पार्लर में कार्य करने वालों की दी जाएगी ट्रेनिंग। तो सैलून और ब्यूटी पार्लर को लिए जो है दुकानें जो खोलेंगे उससे पहले जो है इनको ट्रेनिंग दी जाएगी। जिले के सैलून और ब्यूटी पार्लर संचालकों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसके लिए सैलून तथा ब्यूटी पार्लर संचालक श्रम अधिकारी के माध्यम से आवेदन करें और संबंधित उपमंडलों में उनकी ट्रेनिंग की व्यवस्था की जाएगी। उन्होंने कहा कि ट्रेनिंग लेने के बाद सैलून और ब्यूटी पार्लर खोले जा सकेंगे। फ्लू के लक्षण होने पर स्वास्थ्य विभाग को सूचित करना जरूरी। उपायुक्त ने बताया कि सरकारी और निजी कार्यालय पहले ही तरह जो है खुले रहेंगे। इसमें तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों को रोटेशन आधार पर जो है उपस्थित रहना होगा। उन्होंने कहा कि कर्मचारियों में किसी तरह के फ्लू के लक्षण होने पर स्वास्थ्य विभाग को सूचित करना जरूरी होगा।
इस स्थिति में जो है कार्यालय परिसर को सैनिटाइज भी करना होगा। बाहर से आवाजाही के लिए कर्फ्यू पास जारी। उपायुक्त राकेश प्रजापति ने कहा कि बाहरी राज्यों या अन्य राज्यों में आवाजाही के लिए जो है कर्फ्यू पास जो है ज़रूरी है और इनके लिए जो है कांगड़ा ज़िले की वेबसाइट पर जो है कर्फ्यू पास को जारी करने के लिए जो है आवेदन करने के लिए आपको जो है कांगड़ा ज़िले की वेबसाइट पर जो है ऑनलाइन आवेदन करने का जो है प्रावधान भी किया गया है। अगली खबर कुल्लू ज़िले के लिए है। ऑटो में अब एक साथ दो सवारियां कर सकेंगी सफ़र। तो ऑटो चालकों के लिए जो है इन्होंने और जो है थोड़ी सुविधा कर दी है। कर्फ्यू छूट के दौरान कुल्लू जिले में बिना कर्फ्यू पास के दो सवारियों के साथ ऑटो रिक्शा चलाने की अनुमति दे दी गई है। इसके लिए जो है नए आदेश जारी किए हैं, जिसमें ऑटो चालकों को सवारियों के बीच में जो है कर्टन या पॉली बैरियर लगाना होगा, जिससे दोनों यात्री एक दूसरे के संपर्क में न आ पाएँ। साथ ही सवारियों की सुविधा व सुरक्षा की दृष्टि से सैनिटाइज का भी जो है इस्तेमाल करना होगा। आगे उन्होंने बताया, हालांकि अभी तक प्रशासन ने ऑटो में मात्र एक ही जो है सवारी को बैठने के आदेश जारी किए थे, लेकिन नई स्वीकृति से जिला कुल्लू में साथ जो है भुंतर व मनाली के लगभग 600 ऑटो चालकों को राहत मिलेगी। जिला प्रशासन ने कर्फ्यू ढील को भी जो है सात से आठ घंटे कर दिया गया है। ऑटो चालक अमित, हंसराज, संजू, सुरेश तथा संजीत ने नए आदेशों का जो है स्वागत किया है। उन्होंने कहा कि एक सवारी बैठाने से ऑटो चालकों को घाटा उठाना पड़ रहा है। अगली खबर, 31 मई के बाद सील हो सकती हैं राज्य की सीमाएं। हमारे सीएम जयराम ठाकुर जी हैं, उन्होंने जो है आदेश जो है जारी किए हैं। तो इन्होंने पूरी जानकारी जो है बता रखी है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि हिमाचल प्रदेश में 31 मई के बाद बॉर्डर सील किए जा सकते हैं। उन्होंने कहा कि उस अवधि तक जो है जितने लोग जो है राज्य के भीतर आना चाहते हैं उन्हें लाया जाएगा। तो सीएम ने कहा कि बाहर से लोगों को लाए जाने से हिमाचल प्रदेश में कोरोना वायरस के मामले जो है दिन प्रतिदिन जो है बढ़ते जा रहे हैं। हिमाचल प्रदेश के बाहर रह रहे लोगों को उनके हाल पर ही छोड़ देना भी सही नहीं था। तो आगे उन्होंने कहा, सीएम ने कहा कि हिमाचल सरकार का प्रयास है कि किसी भी व्यक्ति की जान न जाए। सीएम ने कहा कि बाहरी राज्यों में फंसे कई हिमाचली लोगों के दाएं भी कोरोना जो है वायरस के मरीज थे, तो बाएं भी जो है कोरोना वायरस के मरीज थे, तो ऐसे में उन्हें हिमाचल लाना जरूरी था। सीएम ने कहा कि इन लोगों को संस्थागत और होम क्वारंटीन दोनों में रखा जा रहा है। इसके बावजूद कई मरीज कोरोना वायरस संक्रमित पाए गए हैं। राज्य में कोरोना वायरस के कई मरीज बढ़े हैं, यह चिंताजनक है। आने वाले दिनों में और भी मरीज बढ़ सकते हैं, इससे इनका इनकार नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट खबर, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, हिमाचल में काबू में है हालात, सैंतालीस मरीज हो चुके हैं ठीक। तो ऐसा ना सोचें आप कि हिमाचल में दिन प्रतिदिन जो है कोरोना के संक्रमित केस जो हैं बढ़ते जा रहे हैं। तो जो हिमाचल में जो हालात हैं वो काबू में हैं। तो आप सभी को जो है ये भी सोचना है कि सैंतालीस मरीज जो है हिमाचल प्रदेश में ठीक भी हो गए हैं। तो आप घर में रहिए और स्वस्थ रहें। तो ये थी आज की Breaking News. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप LIKE करें और चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें ताकि आपको आगे आने वाली जो भी Breaking News हम लेके आएँ उसकी नोटिफिकेशन जो है आपको मिल सके। क्योंकि इस चैनल पर जैसा कि मैंने आपको बताया है कि हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट जो है इस चैनल पर लेके आई जाती है। तो आप जो है हमारी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं कि हर जो है नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल में जो है मिल जाएगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी जो है इस Latest Breaking News 21 May 2020 की ताज़ा खबरों के बारे में जो है पता लग सके। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।